असलम लेकूम फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम डिस्कॉस करेंगे डिटा टाईप पाइथन में कौन कौन सी डेटा टाईप होती है और इसको हम फुरदर सारा discuss करेंगे के इसके क्या сказать हैं और बाकी चीजिट सबसे पहले जो data type आती है जो मैंने discuss भी की थी previous videos में int होती है integers जिसे हम कहते हैं इसकी represent कैसे करते हैं integers किसे कहते हैं 1, 2, 3 decimals जो होते हैं जितनी भी values होती है उसे हम whole numbers जो होते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम integers कहते हैं चाहे वो positive हो negative हो वो int हम उनको उसकी type क्या होती है int जिसे हम कहते हैं python में data type जिसकी होती है int next जो आती है वो होती है हमारी float float को हम क्या कहते हैं decimal points होते हैं like point में जो values होती है हमारी उसे हम कहते है float उसके type क्या होती है हमारी type float इसके लावा जो next आती है वह string आती है वो भी हमने discuss आती है के उनको double quotation में हम explain करते हैं और जो होता है जैसे कि double quotation string कोई भी alphabet हम लिछते हैं number लिखते हैं या कोई language लिखते हैं वो हमारी double quotation में जो हती है वो क्या होती है str जिसे कहते है string next हमारे पास जो नहीं आई है वो है हमारे पास list list जो होती है वो order sequence करती है like उसमें हम different data types add कर सकते हैं जैसे कि इस जो आपने यह तस्वीर में देख सकते हैं कि 10 int है इसमें string भी है type का data भी पढ़ा हुआ है और इसके में floor type का भी data add है इसके बात आ जायती है हमारे पास dictionary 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 में जो है वो क्या होती है उसकी एक key होती है और इसकी value pair होते है let's suppose हमारे पास यह एक बिसाल like name है like name है इसके बात जो है मेरा नाम लिख लो कोई भी नाम जो है वो like my key है यह key होगी उसकी और इसकी जो key की value होगी वो यहां पर आगी और दर्मयान में यह वाले dot होंगे इसके लावा जो आजाते हमारे पर टपल टपल जो है वो सेम ही है जैसे के हमारी जो list है इसमें immutable होते हैं यह जो है में further हम जब discuss करेंगे तो आपको समझा जाएगी के टपल और लिस्ट में क्या difference है nextujual खude सेट हमारे सेट में जो हेब आपको पता है के curly bracket में वो start होते हैं इसके बाद जो है वह इसमें जो हैं वो all जो हैं वो unique values होती है Rings specific हम ने देखा हुए है करहें हम जाब बच मन में परते हुए थे वरते थे a is equal to 1 2 3 4 कभी हम ने यह नहीं किया था 1 1 1 2 3 for और ऐसे कभी नहीं होता तो सेट में क्या होती है यूनीक अब्जेक्ट्स होते हैं ये लिखा भी हुए इसके बाद बूलियन आ गया है इसमें क्या होता है ट्रू और फार्स होते हैं अगर ये कंडिशन ट्रू होगी अगर करना है Compiler में जाके और step by step देखना है कि क्या होता है तो सबसे पहले हमारा क्या होगा सबसे पहले हम भाइल बनाएंगे DataType तो data type की एक file बनाई .py के साथ से सबसे पहले हमने start करना है क्या करना है हमने start करना है integer से तो सबसे पहले क्या देखना है इसकी type देखनी है तो हमने इसको वैसे भी देख लिया था explain कर लिया था फिर दुबारा हम देख लेते हैं तो इसकी type हमने कर दिया कि यह type अब हमारा integer का भी हो गया, इसके अलावा हमने क्या लिखना था, इसके अलावे हमने एक variable string का बना देना है, string, ऐसे हम लिख देते हैं, आपको string is equal to, कोई भी string पास पुराओ, like name, zayn, malik, तो यहां पर रखे आजाएगा, यह आजाएगा, अब यह string को भी हमने इसकी type देखनी है, type तो है string यह हमें पता है, लेकिन फिर भी हमने compiler में डालके इसको देखना है, तो यहां तक यह आगया, इसके अलावा जो है, वो है हमारे पास, string भी हो गया, float रहे गया, तो float, के लिए हम लिखेंगे, f is equal to, f is equal to, हमने एक variable बनाया, इसको assign करवा दिया, इसकी value दी 3.7, अब जो है, वो, इसको क्या करेंगे, print करेंगे, और type देखेंगे, इसकी क्या type है, तो typ type, f, यहां तक हमारे पास, तीन data type हो गये, हो गये, अब इनको क्या करना है, हमने, step by step देखना है, किस-किस type के, like, पहला जो है, वो क्या था, integer था, integer आया जी, दूसरा क्या था, string था, तो string दिया है, उसने, तीसरा क्या था, floor था, तो floor दिया है, इसके बाद हमारे चोथा क्या था, list से, list में क्या आया, let's suppose, हमारे बास fruit है, fruit is equal to, हमने एक list बनाई है, कि हमारे बास कितने fruit कौन कौन से, एक apple है, एक banana है, फर्थर हम list और इसको explain करेंगे, कि यह क्या होता है, और हम इसको क्या use करते हैं, पहले हमने string को भी देखना है, फिर int को भी, बाकी float को भी देखने है, फिर list सब data types को जो है, वह हमने explain करना है, और इसके साथ working करनी है, और इसको fruit को दे देते हैं, apple, banana, orange कर देते हैं, तो यह होगे, हमारे पास इन fruit होगे, अब इसकी type देखनी है, कि यह किस type के, हमारे पास data है, तो वो जो है, वो compiler हमें बताये का, कि यह किस type का data है, तो यहां तक यह हो गया, इसके लावा हमने देखना है, अब हमने इसके लावा list होगी, हमारे पास इसके लावा जो थी, वो क्या था, list के बाद dictionary थी, उसको हम क्या dictionary को हम कर देते हैं, अब इसमें क्या करना है, डबल स्टैडिक लगा के, डबल कोटेशन लगा के, इसके बाद हमने क्या करना है, नेम की उसकी लिखनी है, नेम है, इसके बाद हमने क्या लिखना है, कि नेम क्या है, जायन मलिक लिखते देंजी, यहाँ पर, जायन मलिक लिखते देंजी, यहाँ पर, जायन मलिक लिखनी है, इसके बाद, फिर नेम लिखना है, कोई, यह नेम जो है, नेम जो है, इसको लि तो यहां तक हमारा क्या होगा कि हमने डिक्षिनेरी बना दिया कि डिक्षिनेरी हमें हम कैसे इसको लिखते हैं इसके बाद जो है वह थर्ड आ गया है वह हमारे पास वह हमारे पास कौन सा कि टपल इसका क्या नाम लिखेंगे टपल को नाम लिख देते हैं लाइक हमने लिख दिया है कि कलर लिख देते हैं और इसको एड़ करके हमने टपल को कैसे रिप्रिजेंट करना था डबल ब्रैकिट और इसमें लिख देने हैं कलर्स राइक रेड है एक ब्लू है जाइक रेड़ है ब्लू है और हम इसमें 1020 इंटीजर बिटेटा दाल देते हैं यहाँ यह ओ गया ओ गया है इसके लावा हम अमसे हमने टाइप भी देखनी है तो इसकी हम लिखेंगे इसके टाइप आप दो, किया टाइप है क्या कर दो क्या टाइपeking का तीम्यों? दो अघ्रायगत آगे है 강व टाइब्ग एिसके लावा नाप वहा है यान रह गया है इसके बाद जो हो हमने क्या करना है इसके बाद जो है वह हमारा रह गया है set का set को हम कर देते हैं let's suppose हमने variable ले दिया हमने value कर दिया और इडिक को represent कैसे करते हैं like हमने जो बच्पन में हम करते होते थे is equal to set को कैसे represent के शरी तू-3,4 ऐसे करते थे और इसको हम देखते इसको हम टाइप भी देख लेंगे इसकी टाइप किया है तो यहां पर हमने क्या करना है कि A डाल देना है यहां तक अगया इसके बाद हमारे लास जो रहागिए वह गुलियून रहागिए उसको कैसे रिप्रेजेंट करना है उसको हमने रिप्रिजेंट करना है कि यह true है या false है like like c is equal to true तो इसको हमने क्या करना है अब टाइप देखनी है यह किस टाइप की है तो c को variable को टाइप देखना है तो यहां तक हमारे जो है अब हमने इसको compile करके देखना है कि किस किस टाइप की है यह तो यह देखिए इसको थोड़ाँ से में उपर करता हूं यह देखे पहला क्या था ए इंट आया दूसरा क्या था स्ट्रिंग स्ट्रिंग आया तीसरा क्या था हमारा फ्लोड फ्लोड आया चोथा क्या था हमारा लिस्ट लिस्ट आया था हमारा डिक्शिनरी टाइप का डिक्शिनरी आया डेटा इसके बाद हमारा पांच्वा क्या था टपल टाइप का टपल हमने दिये इसके बाद सेट है और बुलियन बॉल टाइप का डेटा हमारे पास आ आपको लास्ट में जो हमने किया हुआ था कि हमने एक हमने वेरियेबल का रिप्रिजेंट किया अगरवाया था कि मैमरी में कैसा लुकेट होता है तो इसको हम करते हैं like हमने वेरियेबल क्या बनाया हूआа A is equal to 10 तो A is equal to 10 होगा तो इसमें क्या होगा इक विरियेबल बना 10 और इसमें क्या होगा कि automatically हमारे जो मेपडी है इसमें सबसे पहले क्या होगा, एक A नाम का वेरियेबल होगा और इसकी टाइप यो हो python में automatically data को देखके आप जज कर लेता है यह किस type कर data है ये किस type के है in type के है और यहाँ पर क्या होगा in type कर data होगा और यहाँ पर क्या हो жाएगा data में क्या आ जाएगा इसके अंदर 100 तो यह क्या हो गया यह इस type की जो memory में हमारा box बन जाता है memory location बन जाती है और इसकी कितनी memory होती है यह आप खुद रिसर्च करेंगे इंट जो है वो कितनी नह memory लेता है फ्लोट जो होती है वो फोर से स्टार्ट होती है इंट की फ्लोट की भी I think 8 से होती है 8 बाइट से और बाकी फर्दर आपने में रिसर्च करना है इस पर कि कितनी कितनी हर डेटा की कितनी कितनी memory जो है वो memory size होता है थैंक्यू सो मत अमीद है आपको सब समझ आ रहा होगा कोई भी confusion होई तो आप मैंने वर्ट सब नमबर दिया हुए आप राप्ता करके भी पूछ सकते हैं इसकी लावा कोई भी हमार इस कोर्स में कोई improvement लाएं या कोई गलतियां हो रही है तो जरूर आप comment करें जो हम improve करें अपनी